जबस्कार आप देख रहे हैं आज तक आपके साथ मैं हूँ सईद अंसारी एक तरफ तधान मंतरी नरेंद्र मूदी का मैजिक है और दूसरी तरफ राहुल गांधी जना क्रोश रैली कर रहे हैं 2019 का चुनाव अभी दूर है उतना भी नहीं लेकिन उसके लिए तैयारियां और तलवारें अभी से खिशने लगी हैं आज कौंग्रिस के अद्धिक्ष राहुल गांधी ने दिलने में जना क्रोश रैली किया और दावा किया कि नसर्फ आने वाले विधानसवा चुनावों में बल्कि 2019 में कौंग्रिस सब्ता में लौट रही है राहुल ये भी दावा किया कि आज देश की जनता नरेंदर मुदी से नाखुश है लेगिन राहुल को खुद बीजेपी अद्धिक्ष अमिश्या ने जवाब दे दिया अमिश्या ने कहा कि ये और कुछ नहीं सर्फ परिवारा क्रोश रेली है जना क्रोश तो कौंग्रिस के खिलाफ है जो लगातार चुनाव हार रही है बीजेपी का दावा है कि हार के बाद अपने निराश कारी करताओं को राहुल गांधी जीत के सबजबाख दिखा रहे हैं और इसलिए आज दंगल में हम अपने राजनितिक महमानों से सवाल पूछेंगे और आज के हमारे सवाल है कि मोदी से जनाक्रोश का राहुल का दावा कितना सही है पहला सवाल यही होगा राहुल के राली को परिवार का आक्रोश बता कर बीजेपी क्या अपनी कमिया चिपा रही है जो कि अमिश्या ने कहा कि ये जनाक्रोश नहीं परिवार आक्रोश है राहुल की नई आक्रामकता में कितना दम है राहुल अचानक से आक्रामक नजर आ रहे हैं कॉंफिडेंस उनमें बढ़ गया है अगला सवाल हमारा क्या राहुल अपने कारेकरताओं को सब जबाख दिखा रहे हैं सिर्फ कहनी की बाते हैं जबानी जमाखर्श कर रहे हैं सच्चाई नहीं है कॉंफिडेंस योग नहीं है और अन्तिम सवाल 2019 में मोदी की लहर क्या चल पाएगी लगातार अभी तक चल रही है लेकिन उससे पहले पूरी रिपोर्ट आज की जनाक प्रोश राली पर राहुल गांधी की 2019 जीतने और कॉंग्रेस ही कारेकरताओं को शेर का बच्चा कहने पर ये दावा कॉंग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी का है राहुल की दलील है कि जनता आज प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी से खुश नहीं है राहुल गांधी ने दिल्ली के रामलेला मैदान में जनाक रोश रैली कि हलाकि इसके बाद बीजेपी राहुल को उनका परफर्फरमेंस बताने के लिए सामने आ गई बीजेपी ने कहा कि प्रधानमंत्री मोडी का ही गरिश्मा है कि आज 21 राजियों में NDA की सरकारे है बीजेपी अध्यक्ष अमिर्शाह ने भी ट्वीट किया एक वन्ष और उनके तरवारी जिन्हें जन आदिर्श से हटाये गया वो अब जन आक्रोश की बात कर रहे हैं कॉंग्रेस की रैली और कुछ नहीं बलकि परिवार आक्रोश रैली है जो उनकी बढ़ती अपरा संधिक्ता को उजागर करता है मैं कॉंग्रेस पार्टी से एक बात कहूँगा बड़ी विनमता से दिन में तारे देखना बंद गया जाए जिस करद से राहूल गांधी जी की अगवाई में बार-बार कॉंग्रेस पार्टी हारती है तो अब उनके बाकी काडर में राहूल गांधी जी के लीडर्शिप की अगवाई के प्रती असहज भावा आ रहा है कि शायद इनकी अगवाई में जीत नहीं पाएंगे इसलिए इस तरह का सब्ज बात दिखाने की कोशिश की जा रही है राहूल ने अपने जाना क्रोश रैली में नीरा मोदी, राफेल डी और टोकलाम जैसे मुद्धों के बाहने एक बार फिर पीएम मोदी पर हमला बोला और कहा कि मोदी के भास्रों में सच्चाई ढूननी पड़ती है लेकिन बीजेपी चेता रही है कि राहूल तथ्ख्यों से परे होकर बेवनियाद बातें ना करें कुमार विक्राम दिल्ली आज़ता राहूल गांदी ने साफ चुनौती दिये कि 2019 हम जीत रहे हैं लेकिन इसमें कितना दम है हमारे साथ कॉंग्रिस के वरिष्ट नीता प्रवक्ता अखिलेश प्रताप सिंग जी हैं हमारे साथ बीजेपी प्रवक्ता नीता डॉक्टर संबित पात्रा हैं वरिष्ट पत्रकार आलोक महता जी हमारे साथ हैं संबिच जी, अखिलेश जी, आलोग जी, आप तीनों का बहुत धन्यवाद, अखिलेश जी हम आप से शुरू करना चाहते हैं, ऐसा क्यूं होता है जब राहुल गांधी को अध्यक्ष बनाया जाता है, तो जबरतस्त कारेकरताओं की भीड़ों मरती है, राहुल गांधी में आत्मविश्वास बड़ा है, आकरामक वो हुए हैं, लगता है कि बस वाकी जनाकरूश है, लेकिन जब जमीन पर आप जाते हैं, चुनाव में आप जाते हैं, तो हार जाते हैं, एक के बाद एक राज जी, आपके पास तीस सेकेंडेश जी, प्लीज बोलने दीजेगा, क्य जनता ने बड़ी अपक्छाओं और उमीदों से इतना बड़ा जनादेश दिया था, लेकिन माने मोदी जी ने अपने सिर्फ चारचे मित्रों यार दोस्तों और बसातियों वरातियों के लावा पूरे देश के हर बर्ग के लोगों को सिर्फ तकलीफें दी हैं, परिसानिय तल लो, पान की दुकान लगा लो, कोई इतनी महंगी पढ़ाई करके इतने संघर्सों से अच्छे अच्छे क्लासे पास करके डिग्रियां लेता है, उसके परिजर ये अपेक्छा रखते हैं कि वो किसी जगह अच्छे जगह पहुंचेगा, माननी मोदी जी ने दोक और न जनता को बस ये जनता को उमीर है कि कांगरेस ही एक सहारा है और चार साल जिस सरकार ने जिसने तृत ने कुछ नहीं किया, उसे अब विस्वास है कि एक साल में कुछ नहीं कर पाएगी, एक गाड़ी ऐसी जो अन्रेपेरेबल हो चुकी है, उसे अब बदलना ही है और वो ब बस मौका लगते हैं बदली जाएगी. सबित. सब्सक्राइब के बाद भी 18,000 गाओं जब हम सरकार में आये थे तो अंधेरे में डूबे हुए थे. मैं आज से चार दिन पहले श्वेता जी जो आपकी ही को पार्टनर है, एंकर है आपके चैनल में, उन्होंने कारिक्रम किया था बंगाल में, उन्होंने सुंदर्बन के सतर सालों तक इंडिपेंडन्स तक अंधेरे में डूबी हुई थी. पिर उन्होंने दिखाया कि बाग जो अटैक करते थे और लोगों को मार देते थे, अब वो संख्या में कमी आई है, क्योंकि चार महीने पहले वहां बिजली पहुँची है. मैं समझ नहीं पाता हूँ, क कि हम आक्रोश क्यों नहीं दिखाये कि बिजली आखिर हर घर तक पहुँच नहीं रही थी. दूसरी बात, जंधन योजना के माध्यम से 31 करोड से अधिक अकाउंट खुले. मुझे आक्रोश है इस बात का शाइद भाई, कि हिंदुस्तान के 70 वर्ष सुतंत्रता के 50 प्रती जंता तक बैंक अकाउंट तक नहीं पहुचा और ये कॉंग्रेस के लोग आक्रोशीत नहीं थे. मुझे आक्रोश है इस बात का कि आखिरकार ऐसा जमाना क्यूं था कॉंग्रेस के समय कि प्रती दिन केवल 12 किलोमीटर सड़क बनती थी और आज लगभग 40 किलोमीटर सड़ हुट हुआ था 10 वर्षों में वो 3 करोड का था और आज हम 8 करोड के टार्गेट के साथ लगभग 5 करोड टार्गेट उज्जुला के माध्यम से पूरा कर रहे हैं. जब से भारत आजाद हुआ है तब से आज तक 6.5 करोड टॉयलेट बने थे. आज केवल और केवल 4 वर्ष में 7 करोड टॉयलेट बन गया है. मुझे आक्रोड इस बात का है कि कॉंग्रेस में ये सब काम पहले क्यों नहीं किया था? पूर्सिया खाली होती है, कारेकरता जादा होते हैं. लेकिन आज कारेकरताओं को शेर का बच्चा भी कहा है. तो क्या ये जोश हमें दिखाई क्यों नहीं देता जब कांग्रेस चुनाओं में उतरती है? और जैसे जैसे 2019 नजदीक आ रहा है. आपको लगता है कि कुछ जन मुद्दों को ले करके एक खटा करके सभा की जाए और उस दश्टी से रेली आप कहें और जनाकरोश इस पर भी कोई शकी सम्वित जीये जो किनाया वो भी बहुत अत्तक सही है कि कई चीजों में नई उपलब्दिया भी आई है. लेकिन जो जनाकरोश की बात है हमारे हम ल लोग तंत्र में यही एक ताकत है विपक्ष होने से सम्वित जी को तो स्वागत करना चाहिए कि एक चलिए लोग तंत्र में एक पारटी ऐसी बड़ी पारटी हो राश्टी स्थर की पारटी हो जो केवल छोटे-छोटे सौदे नई करके बड़े मुद्दों को लेकर बात क करें या उस पर सहयोग की बात भी जब करतें मैं उस पर बनी जाता जन आकरोश के लिए लेकिन आज अब चुनाओं की बेला करनाटक है पर राज्यों में चुनाओं है फिर उन्होंने बोला भी है लोग सभा चुनाओं मेरा मानना है कि एसे कई मुद्दे लगातार जी बैठें कहीं नहरू इंद्रा गांधी का चित्र भी नहीं दिखाई दे रहा है एक नया अमेरिकन स्टाइल की आफ रेली यदी करेंगे आपको तीन पीड़ी को साथ लेना होगा अखलेज जी हो सकता है इनके भी पिताज बाता जी यहां पर हैं हमारे यदी कोई बुज रांकित करें और ये रास्ता आज मुझे नहीं दिखाई दिया कि जनाकरोश का केवल विजय मिलेगी और हम चीते के इसलिए आप इखटे हो जाएं ये नहीं दिखाई दिया कि हम रोजगार देने के लिए हम राजी उगानी के समय के शिक्षा की योजना या स्वास की लंबेसी गुजरात में होती है आपको मौका मिलता है को तीसरा दल नहीं होता आमने सामने की सीधी लडाई होती है आप संबिज जी की बात का जरूर जवाब देजेगा संबिज आप भी सुतंत रहें अखिलेज जी को रोकने के लिए लेकिन लडियेगा नहीं तब भी करना क्रोस है कि उमीदों को एक रती भी पाएं उन्होंने का और उमीदों जिन्होंने की दूसको अफमानित कर रहें तीन बाते हैं सम्मीदों के तीनों जूट बोला मैं जूट सब्सक्रा प्रियोग कर रहा हूं अठारा हजार गाउं माननी मोदी जी पहले लाल की लेके संबोधन में व Όνना का ता कि अभीव अठारा हजार गाउं बचे हैं और ये 18,000 गाओं जो अभी बता रहें मोदी जी, इसी बिदान सभा के अंतिम सत्र में, अंतिम दिनों में, सदन के पटल पे एक जबाब में, लोक सभा में बताया गया है, अभी 18,000 गाओं पूरे नहीं हुए, कुछ बाकी है, हो सकता है इधर 10-20 दिन में हो गया है, लेकिन लोक सभा का जवाब यही था, वो पेपर मेरे पास है, इस टाइम यहां नहीं है, दूसरी बात, जन धन, जन धन का पैसा, मोदी जूट बोलते हैं, यह आप लोग भी दिख जाए, जूट को वर्दाफास होने दीजिए, 2700 करोर रुपय स्टेट बैंक का प्राफिट है, और प्राफिट क्या है, कि जन धन ही वो जनाओं का मेंटेनेंस काट के है, सुनिये, सुनिये, और जन धन का पैसा नीरो मोदी ले गए, नीरो मोदी ले गए, छोटा मोदी ले ये लोगों को, ये अलपी जी, अभी, पिछले दो-तीन महीनों पहले, इनकी सरकार ने एजेंसियों के लिए आडवर्टीजमन निकाला, अब उसका प्रोसेस है, जितनी भी एलपी जी बटी है, ये सिलिंडर बन रहे हैं, वो सब कांग्रेस के समय के एजेंसियां और फैक् में करते हैं, मोदी सरकार पर निशाना साधते हैं, लेकिन अविश शाह कहते हैं, बीजे पी के अद्रिक्ष की ये जन आक्रोश नहीं, ये तो परिवार आक्रोश रहली है, इसलिए ये हो रहा है, डोक्टर संबित बात्रा, अकिलेश पताप सिंग, दोनों यहां पर हमारे साथ हैं, और बहुत सारे सवाल अकिलेश जी ने डोक्टर संबित पत्रा के लिए उठा दिये हैं, जिसमें हम राये, सौगत एक पर फिर से आपका दंगल में, आज हम बहस कर रहे हैं कि क्या 2019 में मोदी का मैजिक खत्म होगा, क्या मोदी के खलाफ ये जना क्रोश है, वैसे आज राहूल गांधी के जना क्रोश रैली में कुरसियां खाली भी दिखी हैं, हम इस बहस पर आगे पढ़ेंगे, अखिलेश जी अभी से इंकार कर रहे हैं, लेकिन हमारे संबोद दाता अखिलेश ये मनीदीव शर्मावा पर मौजूद है, तो मनीदीव के रिपोर्ट द देख लेते हैं पहले. उतनी भीड याने की पार्टी के द्वारा जेतनी भीड का दावा किया गया था, उतनी भीड यहाँ पर रामदीला मैदान की इस रैली में आकर के एकठी एकठी नहीं हुई है, और लोग यहाँ पर रैली माएंगे तकि राहुल गांदी की बतोर अध्यक्ष जनाक्रोश र पार्टी का वो दावा कहीने कहीं पूरा होता दिखाई नहीं दे रहा है, और पीछे की जो कुरसियां है, वो खाली ही दिखाई दे रही है, क्यामरा मैं नरेश के साथ मनीगी शर्मा दिल्ली आज तक। अगलेश जी, हजर आज देखे देखे, कई किलोटर पहले भीन रोग दिया था, और भीन अभी आ भी रही है, और बसों को रही है, हम खुद दो के धाए किलोटर पहले पहले चलके गए थे, लेकिन यह दिया आप में साहस है, पत्रकारिता की, ज़रा मोदी जी और साह जी क किसी दिन जो रोज सुर्शियां खाली रती हैं, दिखा दें, फिर मैं आप तक को जाने, अज़रों लाखों आपनी अंदर जाने ने पाए, बार बार के बार बार के बार भी, और उसमें भी पबलिक अभी आ रही है, और कितनी बीड़ती सबको पता है, हुआ दिखता है, बताने कि आप लोगों को यह इंट्रेस्ट होगा, हमारा इंट्रेस्ट है, इस देश में जो इस टाइम आतताई सासन है, जिससे जनता ऊब चुकी है, दुखी हो चुकी है, उसे बदनना है, उसे रिप्लेस करना है, और जनता को एक ऐसी सरकार देनी है, जो हर कोई समझे की मेरी सरकार है, वो सरकार नहीं जो बलतकारियों के साथ खड़ी हो, दुराचारियों के साथ खड़ी हो, यह पहले दुनिया की पहले सरकार है, कि जो बलतकारियों के साथ जम्मु कस्मीर से लेके आसाम तक यूपी से होते हो, हर प्रदिश में बलतकारियों साथ खड़ी है, कोई सरकार ऐसा करता है ये वो सरकार है जो जाच की भी मांग सुकारती ने जाच से कापती है और अगर कोई फैसला आता है तो तुरंट प्रेस कांफेंस ऐसे करते हैं अब खुस होते हैं खुद अपने आप ये परलेक्षित कर देते हैं कि हम दोसी थे दोस मुक्त हुए उस सरके खुसी का अजहार करते हैं लोया केस में आप बीजेपी विदेरी मिनट पर इस कांफेंस कर रही है और खुस हो रही है क्यों जैसे वो हो रही है कि हम बरी हो गए अरे भाई आप तो उसमें मुझ्दिम थे नहीं लेकिन प्रसंटा आप हास इस तरह का दे रहे हैं कि ब अगे कि हमें एक एसा लिए दूसरा आप दिखिए आजे माकंजी विक्षमा चाहूंगा दिली में या हुड़ा जो वहां पर हुड़ा की लोग प्रिता थी उनको काट दिया गया यहां पर काट दिया यूपी में आपके पास अखले जी जैसे नेता यू आज तक इतने किया जाता है तो फिर में बीचे बोलना शुरू करूं ने ने आप स्वधंडर करेकर हम खत्म हो रहा है सर अपनी बात करी लेकिन उससे पहले हम अगले शी आपकी बात का जवाब देते हमारे सब वाद दा मरीदीब जब यह रिपोर्ट कर रहे थे राहुल गांदी का पब्ली को समय भी आ रही है संबे जी कई सारे आरोब अगिले जी यहां आप पर लगा रहे हैं राहुल गांदी ने वहां लगा दिया कि नरेंद्र मोदी के भाशनों में सच हमें तलाशना पड़ता है डोगलाम में चीन घुस आया है और आप चाय की चुस्कियां ले रहे अगर लोग आके रहुल गांदी को सुनना नहीं चाहते है तो त्रेन को भारती जन्ता पाथी ने खराब कर दिया मॉंबई में और अगर एर टर्बुलेंस हो जाता है तो भारती जन्ता पाथी ले आती है अखलेश जी भी सत्य जानते हैं मैं आपके बीच में बोल रहाता है इसी को बोलते हैं चोर की दारी में दिखाईए साइद भाई मैं बोल सकता हूँ एकदम बोलिए एकदम बोलिए दो मैं किसे बोलूगा मैं बिल्कुल सहमत हूँ जो अभी आलोग जी ने कहा कि विपक्ष का नेता बिल्कुल सशक तो होना चाहिए मगर राहूल गांदी सशक तो होना चाहिए इसकी जिम्मेदारी भारती जनता पाटी ने नहीं लिए यह बार-बार कह रहे हैं वो अतीत को भूल जाओ हम अब सब जीत जाएंगे यह त्रिपूरा का चुनाओ अतीत था यह उत्तर प्रदेश का चुनाओ अतीत था यह गुजरात में 8% वोट शेर में डिफ्रेंस था बीजे पी और कॉंग्रेस के बीच में वो अतीत था इस चुनाओ हार के राओ गांदी अब नंबर हैगा गमंडी कौन है आप देखिये बार-बार नहीं चड़ती है बहुत जन्ता को जासादी आपने से अपने काट के हांडी को जराते रहें मुझे बोलने दीजिए आपके बीचे में बिल्कुल नहीं बोला था इत्री बॉखला हाट इन लोगों को इत्री बॉखला हाट गंगा मैया साफ हो गई क्या सी क्योटों बन गया किसानों को डाइगुना मिल गया अनपड़ों के त अब क्या करेंगे जब पड़िनिके लोग बोलते हैं तो आप इसको चिल्डाना सुरू कर देते हैं क्या किसी उपज का दोगुना मिलने लगा क्या बोल रहे हैं शांती से बोलने की जिरांतरों की तरह मत हो यह अक्रों से बताई अब मैं क्या करूं अगर राहू गांदी बास नहीं हो पारय गया है नहीं कर रहे हैं जैंडे वालते को मेरे उपर गुसा दिखा कर यह अफ्या रहे यह तर्भाल दे अन है में राय बले ली और अमेर्थी का कुछ आंकर देना चाहता हूँ ने लिए आप रहे कर दो आपने 20 वादे याद दिला दिये अगर लिए पिशुर्रा के जना हूं पहले तो पड़े लिखे प्रवक्ताओं को बुलाया कडिये। सरा पूर्बर दो सब्द्रवक्ताओं को बुलाया कडिये। पढ़ाई राइबरेली और अमेठी पढ़े पढ़े लिखे इनके हैं और पढ़ा है उसका सट्विकेट ये चुपाते हैं वह बनाते नहीं कि जिनके लिए आदेश है कि उनकी सिक्षा की जानकारी नहीं सारोगनिक की जाएगी पढ़े लिखे नहीं कि जानकारी नहीं पर क्या जाएगा आप बतादो आप दावार की तरह मत भी हैज करें ये बैठें लिक्तें बैठें कि दो कॉंग्रिस ने जन आग्रोश रैली की और कई सारे उसमें सवाल उठाए ये कहा कि हम 2019 भी जीते हैंगे राहूल गांदी में अमिश यहां ने साफतार पर जवाब दिया है कि जन आग्रोश नी परिवार आग्रोश रैली है अखलेश जी सब्बी जी को आपने सुना दोनों के अपने अपने तरक थे लेकिन अलोग सर नहीं ने नहीं हो पाया वो परसनल आपस बात्चीत में बात्चीत में उलच गया क् प्रफिज देखे जिए ने पूरे हिंदुस्तान की बात तो बाद में करूंगा मगर सिर्फ राइबरियली अमेठी को ही देख लीजिए अगलेश सर्फ पर लट चुके हैं वहां बहुत लोग आजमा चुके हैं अगलेश आपने बहुत बहुत लिए लोगो के साथ लिए अगलेश आपने अपने सारी पाते रखे लिए अच्छा आप दो नुशन एक राजनी ते क्विश्टर के तो और पर ने देखते हैं लोगो में नाराज़गी उसके बाद उसको वोट पे करवार करना जिलो उनका टार्गेट दो जाए लिए बात हो नहीं पाई जबी मैं बहुत मांते हैं नहीं हो पा रही है अगलेश ये संबिज्जय में रुपना हो गया है पर देखते रही है आज तक लेधिस खबरों के लिए यो ही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले